A news update sponsored by ProSkill Hub. Get your dream job. Address Ground floor, John Tower, College Chauraha, Rewa.
नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है Vindhya टाइम्स में। आपके साथ मैं श्रेया। शहडोल जिले के करकटी गांव के रहने वाले राम सजीवन कचेर ने स्ट्रॉबेरी की खेती की है। राम सजीवन हमेशा खेती किसानी में नए नए प्रयोग करते रहे हैं। इन दिनों उनके खेत में स्ट्रॉबेरी की भी फसल निकल रही है, जिसे देखने के लिए दूर दूर से किसान पहुंच रहे हैं। किसान उनके इस नवाचार की तारीफ भी कर रहे हैं। राम सजीवन कचेर बताते हैं कि उनके एक परिचित किसान हैं जिन्हें जिन्होंने उन्हें कुछ साल पहले अंतर्राष्ट्रीय कृषि मेला के लिए पुणे बुलाया था। वहां पर उन्होंने देखा कि वहां पर स्ट्रॉबेरी की खेती हो रही है। उसके बाद राम सजीवन के दिमाग में ये विचार आया कि क्यों ना वो भी अपने यहाँ स्ट्रॉबेरी की खेती करें। राम सजीवन कहते हैं कि जब हमने मेले में स्ट्रॉबेरी खरीद कर खाई तो टेस्ट भी बहुत शानदार था, जिसके बाद उन्होंने पूरी तरह ये विचार बना लिया था कि वह अपने खेत में भी स्ट्रॉबेरी की खेती करेंगे। स्ट्रॉबेरी की खेती को लेकर राम सजीवन बताते हैं कि स्ट्रॉबेरी की खेती भी दूसरी फसलों की तरह, दूसरी खेती की तरह ही है। बस इसमें कुछ बातों का ख्याल रखना ज़रूरी होता है। अगर कोई किसान स्ट्रॉबेरी की खेती करता है तो ड्रिप और मल्चिंग के साथ अगर इसकी खेती की जाए तो बहुत ही अच्छा है, क्योंकि नमी में अगर इसके फ्रूट रहेंगे तो ख़राब हो सकते हैं। इसलिए मल्चिंग और ड्रिप सबसे अच्छा ऑप्शन है। इसकी खेती में बहुत ज़्यादा एक्स्ट्रा खर्च की ज़रूरत नहीं पड़ती और अच्छा खासा मुनाफा कमाया जा सकता है। बस लार्ज स्केल पर इसकी खेती की जाए और अच्छा मार्केट मिल जाएगा। अपने क्षेत्र में सितंबर से 15 मार्च तक का वक्त इसकी खेती के लिए बहुत ही अच्छा होता है। उन्होंने कहा कि तापमान इसके अनुकूल रहता है और अगर एक एकड़ में स्ट्रॉबेरी की खेती की जाए तो लगभग तीन हज़ार पौधे लगेंगे, जिसमें 12 से पंद्रह हज़ार रुपए तक कमाए जा सकते हैं। इसके लिए भी किसान को कमर कस के रखनी पड़ेगी, क्योंकि इसके लिए किसान को रायपुर, बिलासपुर या जबलपुर का मार्केट पकड़ना पड़ेगा। वहीं अच्छे दाम मिलेंगे और ज़्यादा से ज़्यादा फसल को वहां बेचा जा सकता है। उन्होंने ट्रायल के तौर पर स्ट्रॉबेरी की खेती की थी और उनके पास जैविक खेती करने के लिए पूरे संसाधन उपलब्ध थे। उनके पास गोबर गैस है, इसके अलावा डीकम्पोजर और जीवामृत भी वो बनाते हैं और इसका इस्तेमाल करके इस बार उन्होंने स्ट्रॉबेरी की खेती की है। अपनी फसल में किसी भी तरह का केमिकल राम सजीवन इस्तेमाल नहीं करते हैं और ना ही किसी तरह का रासायनिक दवाइयों का भी उपयोग करते हैं।
सर आपका क्या नाम है और आपने स्ट्रॉबेरी की खेती जो शुरू की है किस तरह से किया है?
मेरा नाम राम सजीवन कचेर है, ग्राम पोस्ट करकटी का हूँ, जिला शहडोल का। मैंने स्ट्रॉबेरी लगाने का फैसला किया जब ने मैंने पुणे में देखा कि स्ट्रॉबेरी हो रही है। मैं टेस्ट भी किया, लाया भी, घर में भी खाए तो टेस्ट अच्छा रहा। तो ये रहा कि हमारे यहाँ क्यों नहीं होगा। मैंने स्ट्रॉबेरी का पौधा मंगाया और ये लगाया तो अभी मेरे यहाँ तो ठीक ठाक है, अच्छा है। अब मैं हरदम ये सोचता हूँ सर कि मैं नया करूँ थोड़ा।
नया करके दिखाऊँ। जैसे स्ट्रॉबेरी लगाया, ये नया ही है इस एरिया के लिए, तो मेरे को लगा कि नया है और ग्रोथ भी अच्छा है। इसमें टेम्परेचर बहुत ज़्यादा नहीं, तीस के अंदर चाहिए और हो जाएगा, हर जगह हो जाएगा। लगाने के बाद मेरे को महसूस हुआ अच्छा होगा। लगाने में बहुत ज़्यादा इसमें दिक्कत भी नहीं जाती है।
आपने क्या क्या किया है?
मैंने हो गया जुताई करवा के अच्छे से, और जुताई करवाने के बाद उसमें खाद मिला के, गोबर खाद मिला के, गोबर गैस का जो खाद रहा उसको मिला के कुछ सैलरी डाल के बेड बना दिया। और बेड बनाने के बाद इसका ड्रिप बिछा के और ट्रांसप्लांट कर दिया, लगा दिया मैं स्ट्रॉबेरी। लगाने के बाद मैं देखा कि कुछ डैमेज तो नहीं होगा, उस समय थोड़ा सा गर्मी रहा तो दो चार पौधे डैमेज हुए। फिर उसको मैं गैप फिलिंग किया, उसी से जो बेल निकलता है उसमें जो गांठ रहती है सर, उसी से मैं उसमें लगा दिया, वो भी लग गया। फिर मैं मल्च करवा दिया, मल्चिंग करवा दिया। मल्चिंग करवाने के बाद जहाँ से जहाँ पे पौधे रहे वहाँ पे मल्चिंग कटवा दिया। कटवाने के बाद अभी देखा कि मेरा अभी स्ट्रॉबेरी ठीक ठाक निकल रही है और मेरे को ऐसा लगता है कि सभी को लगाना चाहिए स्ट्रॉबेरी। स्ट्रॉबेरी का मार्केट अभी नहीं है, पर जब टेस्ट करेंगे तो खाने को सब जान जाएंगे।
ये बेचने का कहाँ है मार्केट फिर?
बेचने के लिए तो सर शहडोल में कुछ बिकेगा, पर ये उतना ज़्यादा सेलिंग नहीं हो पाएगा, ज़्यादा मात्रा में लगाएंगे तो। बुढ़ार में भी कुछ जानते हैं, पर हमको यदि ज़्यादा मात्रा में हम लगाते हैं एकड़ आधा एकड़ में, तो हमको ये बिलासपुर और रायपुर या कि जबलपुर पकड़ना पड़ेगा, बड़ा मार्केट।
आ, सर देखा जाए तो स्ट्रॉबेरी की खेती को लेकर आप किसानों को क्या सलाह देना चाहेंगे?
मैं किसानों को यही कहूँगा कि यदि छोटा मोटा किसान भी हो तो स्ट्रॉबेरी थोड़ा सा लागत लगाए। लागत थोड़ा सा लगता है सर, क्योंकि पौधे इसके पाँच से छः रुपये एक पौधे आता है, फिर ट्रांसपोर्टिंग लगेगी। यहाँ तो पौधा होगा नहीं, नर्सरी है नहीं यहाँ, तो ये हरियाणा या कि फिर महाराष्ट्र से मंगाना पड़ेगा पौधे। तो पौधे में थोड़ा खर्च, ये यदि कोई आधा एकड़ में लगा दे बड़े आराम से पाँच छः लाख रुपए बचा लेगा आधे एकड़ में। एक एकड़ में दस से बारह लाख रुपया बच जाए खर्च काटने के बाद से, और एक एकड़ का खर्च।